पेंशन के Commutation को लेकर के साथियों के जो कमेंट्स आ रहे हैं उन्हें पढ़ के ऐसा लगता है कि पेंशन के Commutation को लेकर के बहुत सारी दुविधाएं हैं और साथियों के मन में सबसे बड़ी दुविधा ये है कि पेंशन का Commutation कराना फायदेमंद होता भी है या इसमें कोई फायदा नहीं है। सभी साथियों को नमस्कार, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल गुरुजी में। इस चैनल को सब्सक्राइब करते समय Bell Icon को प्रेस करके ऑल notification पर जरूर क्लिक करें ताकि आने वाली सभी वीडियोस का notification आपको सबसे पहले मिल सके। आज की इस वीडियो में पेंशन के Commutation को लेकर के इन्हीं पहलुओं पर विस्तार से चर्चा की जाएगी, जिससे कि साथियों की इन शंकाओं का निवारण पूर्ण रूप से हो सके और ये साथी इस बात को निश्चित रूप से डिसाइड कर सकें कि उनको अपनी पेंशन का Commutation कराना है या नहीं कराना है। CCS Commutation of Pension Rules 1981 के आधार पर गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को अपनी बेसिक पेंशन के 40% तक के अमाउंट को कम्यूट कराने का एक ऑप्शन दिया गया है। पेंशन को कम्यूट कराने का जो प्रोसीजर है ये पूरी तरह से ऑप्शनल है और गवर्नमेंट एम्प्लॉय की इच्छा पर निर्भर करता है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय अगर चाहे तो अपनी पेंशन को कम्यूट करा सकता है और अगर वो नहीं चाहे तो वो अपनी पेंशन को कम्यूट नहीं भी करा सकता। आज की इस वीडियो में हम इसी बात पर चर्चा करेंगे कि पेंशन का जो Commutation है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए beneficial है या नहीं, पेंशन की Commutation के लिए कौन-कौन से रूल अप्लाई होते हैं और पेंशन के Commutation को किस प्रकार से calculate किया जाता है, इसके संबंध में एक वीडियो को ऑलरेडी अपलोड किया जा चुका है। इस वीडियो को आप इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। आइए सबसे पहले देखते हैं कि पेंशन के Commutation के लिए जो calculation है वो किस प्रकार से की जाती है। पेंशन की कम्यूटेड वैल्यू को calculate करने के लिए सबसे पहले हम पेंशन का जो कम्यूटेड पोर्शन है, जो मैक्सिमम 40% ऑफ बेसिक पेंशन तक हो सकता है, इस पोर्शन में हम मल्टीप्लाई करेंगे 12 की और फिर इस फिगर में जो अमाउंट आएगा उसमें मल्टीप्लाई की जाएगी Commutation फैक्टर की। ये जो Commutation फैक्टर है ये रिटायरमेंट के टाइम पर जो एम्प्लॉय की एज है उसके आधार पर Commutation factor table से इसकी वैल्यू को लिया जाता है। Commutation फैक्टर टेबल्स को डाउनलोड करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जहां से आप इन टेबल्स को डाउनलोड कर सकते हैं। आइए अब एक एग्जाम्पल के माध्यम से पेंशन के Commutation की calculation को समझने का प्रयास करते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं कि रिटायरमेंट के टाइम पर एम्प्लॉय की जो बेसिक पे है वो सत्तर हजार रुपये है। इसके आधार पर एम्प्लॉय की जो बेसिक पेंशन होगी वो 50% ऑफ लास्ट बेसिक लिया जाएगा, यानी कि इसके लिए हम सत्तर हजार रुपए का 50% calculate करेंगे जो कि पैंतीस हजार रुपए होता है। एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं कि एम्प्लॉय अपनी पेंशन के 40% मैक्सिमम लिमिट को कम्यूट कराना चाहता है, तो इसके आधार पर पेंशन का जो कम्यूटेड पोर्शन होगा उसके लिए हम 40% ऑफ बेसिक पेंशन को calculate करेंगे, यानी कि इस एग्जाम्पल में हम पैंतीस हजार रुपए का 40% calculate करेंगे जो कि चौदह हजार रुपए होता है।
अब यहाँ पर जो ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि ये जो Commutation का पीरियड है ये 15 साल के लिए होता है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई एम्प्लॉय अपनी पेंशन के किसी पोर्शन को कम्यूट करा लेता है तो इसका इफेक्ट 15 साल तक उसकी पेंशन पर रहता है। 15 साल के पीरियड के लिए एम्प्लॉय को जो पेंशन मिलती है उसको रेजिडुअरी पेंशन कहते हैं और इसकी कैलकुलेशन के लिए एम्प्लॉय की बेसिक पेंशन में से कम्यूटेड पोर्शन को माइनस कर दिया जाता है। इस एग्जाम्पल में हम पैंतीस हजार रुपए जो बेसिक पेंशन है उसमें से चौदह हजार रुपए जो कम्यूटेड पोर्शन है उसको माइनस कर देंगे और जो बैलेंस अमाउंट आएगा इक्कीस हजार रुपए, ये पेंशन का अमाउंट एम्प्लॉय को पंद्रह साल तक मिलेगा। पंद्रह साल के बाद एम्प्लॉय की जो पेंशन है वो वापस पैंतीस हजार रुपए हो जाएगी। अब यहाँ पर हम एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उसकी रिटायरमेंट की जो एज है वो सिक्सटी ईयर्स है। अभी 60 साल की रिटायरमेंट एज के आधार पर Commutation Factor Table में जो वैल्यू दी गई है वो 8.194 है। अब यहाँ पर हम calculate कर लेते हैं कि एम्प्लॉय को जो Commutation का अमाउंट प्राप्त होगा वो कितना होगा। यहाँ पर इस एग्जाम्पल में जो पेंशन का कम्यूटेड पोर्शन है वो चौदह हजार रुपए है। इसके बाद इसमें मल्टीप्लाई की जाएगी 12 की और उसमें मल्टीप्लाई करेंगे हम Commutation फैक्टर यानी कि 8.194 का। इन तीनों की मल्टीप्लाई करने के बाद जो अमाउंट आता है वो तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए है। अब इस एग्जाम्पल के आधार पर हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि ये जो एम्प्लॉय है इसको ये Commutation कराना फायदेमंद होगा या फिर इसमें एम्प्लॉय को कोई फायदा नहीं है। आइए सबसे पहले हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि ये जो एम्प्लॉय ने Commutation कराया है और 15 साल तक इसका जो रीपेमेंट गवर्नमेंट को किया जाना है उसके ऊपर गवर्नमेंट कितना इंटरेस्ट अप्लाई करती है। अब यहाँ इस एग्जाम्पल में हम देख रहे हैं कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय को क्या मिला है, वो है पेंशन का कम्यूटेड अमाउंट जो कि तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए है। अब इस Commutation को कराने के बाद गवर्नमेंट एम्प्लॉय किस अमाउंट को पे करेगा, वो होगा रिड्यूस्ड अमाउंट जो 15 साल के लिए है, यानी कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय को चौदह हजार रुपए हर महीने 15 साल तक अपनी पेंशन में कम प्राप्त होंगे। इसके आधार पर अगर हम कैलकुलेशन करते हैं तो चौदह हजार रुपए में 12 से मल्टीप्लाई करने पर एक साल का अमाउंट आएगा और इसमें 15 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 15 साल का टोटल अमाउंट आ जाएगा जो एम्प्लॉय को पेंशन में कम मिल रहा है। इनकी मल्टीप्लाई करने पर जो अमाउंट आता है वो पच्चीस लाख बीस हजार रुपए है। अब इन दोनों अमाउंट का जो डिफरेंस है उसको हम इंटरेस्ट के रूप में मान सकते हैं, यानी कि टोटल पच्चीस लाख बीस हजार रुपए जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय को कम मिल रहे हैं और Commutation के रूप में जो तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए मिल रहे हैं, इन दोनों का जो डिफरेंस है ग्यारह लाख तैतालीस हजार चार सौ आठ रुपए, ये एक प्रकार से गवर्नमेंट एम्प्लॉय इंटरेस्ट के रूप में सरकार को पे कर रहा है। अब इसके आधार पर हम calculate करते हैं कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय को कितने परसेंट का इंटरेस्ट इसके ऊपर देना पड़ रहा है।
इंटरेस्ट की कैलकुलेशन के लिए हम मान लेते हैं कि अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय अपने कम्यूटेड अमाउंट यानी कि तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए के बराबर का कोई लोन ले लेता है और उसके लिए मंथली इंस्टॉलमेंट यानी कि ईएमआई के रूप में चौदह हजार रुपए पर मंथ का पेमेंट करता है, जो कि कम्यूटेड पेंशन के इक्वल का अमाउंट है, और इस लोन को चुकाने में Commutation पीरियड के इक्वल यानी कि पंद्रह साल का पीरियड रीपेमेंट में लगता है, तो इसके आधार पर जब हम रेट ऑफ इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करते हैं तो वो इस प्रकार से आती है। इस इंटरेस्ट की कैलकुलेशन के लिए हमने एच डी एफ सी के ई एम आई कैलकुलेटर का इस्तेमाल किया है। इस कैलकुलेटर में हमने लोन अमाउंट के रूप में तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए का अमाउंट लिया है, जो कि Commutation के अमाउंट के इक्वल है, और इसमें लोन को रीपेमेंट करने का जो पीरियड है वो हमने पंद्रह साल का ले लिया है। अब इस कैलकुलेटर में जब हम 9.05% का रेट ऑफ इंटरेस्ट डालते हैं तो इसकी जो ईएमआई है वो चौदह हजार तीन रुपए आती है, जो कि एम्प्लॉय के मंथली इंस्टॉलमेंट यानी कि कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन चौदह हजार रुपए के लगभग इक्वल है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय अपनी पेंशन के 40% को कम्यूट करा लेता है और इस Commutation के अमाउंट को वो 15 साल तक रीपे करता है और उसको रिड्यूस्ड पेंशन मिलती है 15 साल तक, तो इसके ऊपर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को 9.05% का इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ता है। तो आइए अब इस एग्जाम्पल के आधार पर चर्चा करते हैं कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय को जो कम्यूटेड अमाउंट मिला है तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए का, जिसको वो पंद्रह साल में चौदह हजार रुपए पर मंथ की ईएमआई पर पे कर रहा है, ये एम्प्लॉय के लिए beneficial होता है या नहीं होता है। इस सिचुएशन को हम अलग-अलग तरीकों से समझने का प्रयास करते हैं। पहले केस में हम मान लेते हैं कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय अपनी पेंशन के किसी भी पोर्शन को कम्यूट नहीं कराता है और इसके बदले में वो इस अमाउंट को एक रिकरिंग डिपॉजिट यानी कि आरडी अकाउंट में खुद से ही सेव करता है, तो पंद्रह साल के बाद उसके अकाउंट में कितना अमाउंट इकट्ठा हो जाएगा। अब इस एग्जाम्पल के आधार पर आरडी अकाउंट की जो डिटेल है उसको हम इस प्रकार से calculate कर सकते हैं। इस अकाउंट में जो monthly instalment government employee deposit करेगा वो चौदह हजार रुपए के इक्वल मान लेते हैं, जो कि कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन के बराबर का अमाउंट है। अब आरडी अकाउंट की जो ड्यूरेशन होती है वो दस साल के लिए होती है, जिसके लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 6.35% पर ईयर का है। यहाँ पर जो ये इंटरेस्ट रेट लिया गया है ये आईसीआईसीआई बैंक का सीनियर सिटीजन के लिए जो इंटरेस्ट रेट दिया गया है उसको हमने कैलकुलेशन के लिए लिया है। अब इस अकाउंट में 10 साल के बाद जो मैच्योरिटी वैल्यू होगी वो तेईस लाख छियालीस हजार चार सौ साठ रुपए calculate होती है। अब क्योंकि Commutation का जो पीरियड है वो 15 साल के लिए होता है और आरडी अकाउंट की जो मैच्योरिटी का पीरियड है वो 10 साल का है, तो 10 साल के बाद जो ये अमाउंट मिल रहा है तेईस लाख छियालीस हजार चार सौ साठ रुपए, इसको हम पोस्ट ऑफिस की एफडी में पाँच साल के लिए और डाल देते हैं और पाँच साल के बाद इस एफडी की जो मैच्योरिटी वैल्यू होगी वो बत्तीस लाख सतहत्तर हजार एक सौ छप्पन रुपए प्राप्त हो जाएगी। अब यहाँ 10 साल के बाद हम 5 साल की एक और आरडी को स्टार्ट कर लेते हैं। चौदह हजार रुपये पर मंथ के आधार पर 10 साल के लिए जो कैलकुलेशन है वो तो हमने यहाँ पर कर ली है और जो टोटल हमें कैलकुलेशन करनी है वो 15 साल के लिए करनी है, इसलिए चौदह हजार रुपये महीने की हम 5 साल की एक आरडी की कैलकुलेशन और कर लेते हैं, जिसके आधार पर चौदह हजार रुपये महीने से 5 साल में जो आरडी की मैच्योरिटी वैल्यू है वो नौ लाख नवासी हजार नौ सौ छप्पन रुपये प्राप्त होती है। इसके आधार पर 15 साल में जो टोटल सेविंग प्राप्त होगी वो बत्तीस लाख सतहत्तर हजार एक सौ छप्पन रुपए और नौ लाख नवासी हजार नौ सौ छप्पन रुपए का टोटल होगी, यानी कि बयालीस लाख सड़सठ हजार एक सौ बारह रुपए। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय अपनी पेंशन को कम्यूट नहीं कराता है और Commutation के अमाउंट के इक्वल की वो आरडी करा लेता है पंद्रह साल के लिए, यानी कि चौदह हजार रुपए हर महीने वो आरडी अकाउंट में इन्वेस्ट करता रहता है, तो पंद्रह साल के बाद उस एम्प्लॉय के अकाउंट में बयालीस लाख सड़सठ हजार एक सौ बारह रुपए इकट्ठा हो जाएंगे। अब इसी एग्जाम्पल को हम दूसरी सिचुएशन में एनालाइज करते हैं। दूसरे केस में हम मान लेते हैं कि एम्प्लॉय ने अपनी पेंशन का Commutation करा लिया है और Commutation के बाद जो उसको टोटल अमाउंट मिला है उस टोटल अमाउंट को वो फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट यानी कि एफडी में इन्वेस्ट कर देता है पंद्रह साल के लिए। तो इसके आधार पर पंद्रह साल के बाद कितना अमाउंट प्राप्त होगा उसको calculate कर लेते हैं। यहाँ पर जो एफडी में इन्वेस्टमेंट का अमाउंट है वो तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए ले लेते हैं, जो कि एम्प्लॉय को Commutation के रूप में प्राप्त हुआ है। एफडी अकाउंट का जो ड्यूरेशन है उसको हम पंद्रह साल ले लेते हैं और रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए एसबीआई में जो सीनियर सिटीजन के लिए इंटरेस्ट दिया जा रहा है six point seven zero percent per year का, उसको हम कैलकुलेशन के लिए ले लेते हैं। इसके आधार पर इस एफडी की जो मैच्योरिटी वैल्यू होगी वो छत्तीस लाख इकतालीस हजार चार सौ छब्बीस रुपये होती है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय Commutation में जो अमाउंट मिल रहा है तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए, इसको पंद्रह साल के लिए एफडी में इन्वेस्ट कर देता है तो पंद्रह साल के बाद उसके अकाउंट में जो पैसा होगा वो छत्तीस लाख इकतालीस हजार चार सौ छब्बीस रुपए हो जाएगा। अब इसी एग्जाम्पल को हम एक तीसरे केस में डिस्कस करते हैं जिसमें कि एम्प्लॉय अपनी पेंशन को कम्यूट करा लेता है और Commutation में जो अमाउंट मिल रहा है उसको वो एक हायर इंटरेस्ट के एफडी अकाउंट जिसमें कि लगभग आठ परसेंट पर ईयर का इंटरेस्ट मिल रहा है ऐसे अकाउंट में इन्वेस्ट कर देता है, तो उसकी कैलकुलेशन किस प्रकार से आएगी। यहाँ पर एग्जांपल के लिए हमने मान लिया है कि जो इन्वेस्टमेंट का अमाउंट है वो तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए है जो एम्प्लॉय को Commutation के रूप में प्राप्त हुआ है और इस पूरे अमाउंट को वो एक हायर इंटरेस्ट के एफडी अकाउंट में इन्वेस्ट कर देता है। इसके लिए भी हम जो ड्यूरेशन है वो पंद्रह साल का ही ले लेते हैं और जो हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसको हम आठ परसेंट पर ईयर का मान लेते हैं। इसके आधार पर इस एफडी की जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो तैंतालीस लाख छियासठ हजार सात सौ बयासी रुपए आती है। यानी कि इस केस में अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय अपने Commutation के अमाउंट तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए को पंद्रह साल के लिए इन्वेस्ट कर देता है तो पंद्रह साल के बाद उसके पास तैंतालीस लाख छियासठ हजार सात सौ बयासी रुपए अकाउंट में प्राप्त हो जाएंगे।
आइए अब इन सभी सिचुएशन को एक साथ कंपैरिजन के रूप में देखने का प्रयास करते हैं और ये समझने का प्रयास करते हैं कि पेंशन का Commutation कराया जाना फायदेमंद होता है या नहीं है। इसके लिए कंपैरिजन को हमने दो हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। पहले हिस्से में हमने लिया है कि अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय अपनी पेंशन के किसी पोर्शन का कोई Commutation नहीं कराता है और दूसरे पार्ट में लिया गया है कि एम्प्लॉय Commutation के ऑप्शन को चूज कर लेता है। अगर एम्प्लॉय अपनी पेंशन को कम्यूट नहीं कराना चाहता है तो उसके लिए दो ऑप्शन अवेलेबल हो सकते हैं। इसमें पहला ऑप्शन तो ये है कि एम्प्लॉय किसी भी सेविंग स्कीम का कोई बेनिफिट नहीं ले रहा है और दूसरा ऑप्शन ये है कि एम्प्लॉय सेम अमाउंट को आरडी अकाउंट में इन्वेस्ट कर रहा है। इसी प्रकार से अगर एम्प्लॉय Commutation के ऑप्शन को चूज कर लेता है तो इसमें भी दो सिचुएशंस हो सकती हैं। पहली सिचुएशन में हम मान लेते हैं कि एम्प्लॉय अपने Commutation के अमाउंट को एफडी अकाउंट में डिपॉजिट कर देता है और दूसरी सिचुएशन में हम मान लेते हैं कि एम्प्लॉय अपने Commutation के अमाउंट को एक हायर इंटरेस्ट वाले एफडी अकाउंट में इन्वेस्ट करता है। तो इसके आधार पर जो कैलकुलेशन है वो इस प्रकार से है। सबसे पहले हम देखते हैं कि इन्वेस्टमेंट का जो अमाउंट है वो कितना है। अगर एम्प्लॉय किसी भी सेविंग स्कीम में इन्वेस्ट नहीं कर रहा है तो उसको पेंशन में चौदह हजार रुपए पर मंथ का बेनिफिट मिलता है। अगर एम्प्लॉय चाहे तो इन्हीं चौदह हजार रुपए को दूसरे ऑप्शन के रूप में वो आरडी अकाउंट में भी इन्वेस्ट कर सकता है। अगर एम्प्लॉय ने Commutation के ऑप्शन को चूज कर लिया है तो Commutation के रूप में जो उसको अमाउंट मिल रहा है तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए, ये अमाउंट उसको इन्वेस्टमेंट के लिए अवेलेबल हो जाता है। अब यहाँ पर जो पीरियड ऑफ इन्वेस्टमेंट है वो इन सभी केसेस में हम पंद्रह साल का ले लेते हैं, जो कि Commutation का पीरियड है। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो इस कैलकुलेशन के लिए लिया जा रहा है वो इस प्रकार से है। जब एम्प्लॉय किसी भी सेविंग स्कीम में इन्वेस्ट नहीं कर रहा है तो इसके लिए कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट एप्लीकेबल नहीं होता है। अगर एम्प्लॉय ने आरडी अकाउंट में अपना इन्वेस्टमेंट किया है चौदह हजार रुपये पर मंथ के हिसाब से तो उसको 6.35% के इंटरेस्ट रेट से हमने calculate कर लिया है। अगर एम्प्लॉय ने Commutation के अमाउंट को एफडी अकाउंट में इन्वेस्ट कर लिया है तो उसके लिए हम 6.70% का इंटरेस्ट रेट मान लेते हैं। और सेकंड ऑप्शन में हमने लिया है कि अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय 8% के हायर इंटरेस्ट वाले किसी एफडी अकाउंट में इन्वेस्ट कर देता है तो उसमें उसको कितना अमाउंट प्राप्त होगा। इसके आधार पर जो टोटल सेविंग 15 साल के बाद calculate होती है वो इस प्रकार से है। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय ने किसी सेविंग स्कीम का कोई फायदा नहीं लिया है तो चौदह हजार रुपये पर मंथ के आधार पर पंद्रह साल में जो अमाउंट उसको प्राप्त होता है वो पच्चीस लाख बीस हजार रुपए है। ये वो सिचुएशन है जब गवर्नमेंट एम्प्लॉय ने कोई Commutation नहीं कराया है और उसको नॉर्मल पेंशन मिल रही है और उस पेंशन के अमाउंट को वो कहीं पर इन्वेस्ट भी नहीं कर रहा है। सेकंड केस में हम मान लेते हैं कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय इस चौदह हजार रुपए के अमाउंट को आरडी अकाउंट में पंद्रह साल के लिए इन्वेस्ट करता है तो उसको पंद्रह साल के बाद बयालीस लाख सड़सठ हजार एक सौ बारह रुपए का अमाउंट मिलता है। ये दोनों वो सिचुएशन है जब गवर्नमेंट एम्प्लॉय ने Commutation के ऑप्शन को सिलेक्ट नहीं किया है और खुद से ही अपना इन्वेस्टमेंट कर रहा है। दूसरे केस में जब गवर्नमेंट एम्प्लॉय ने Commutation के ऑप्शन को चूज कर लिया है और उसको Commutation के रूप में तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए मिल गए हैं तो नॉर्मल एफडी अकाउंट जिसमें कि 6.7 परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, 15 साल के बाद इस अकाउंट में छत्तीस लाख इकतालीस हजार चार सौ छब्बीस रुपए गवर्नमेंट एम्प्लॉय को प्राप्त हो जाते हैं। जबकि दूसरे केस में Commutation के इसी अमाउंट तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए को पंद्रह साल के लिए आठ परसेंट इंटरेस्ट रेट वाले किसी अकाउंट में इन्वेस्ट कर दिया जाता है तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय को तैंतालीस लाख छियासठ हजार सात सौ बयासी रुपए का अमाउंट प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से इस टेबल में हम देख सकते हैं कि ये जो अमाउंट है तैंतालीस लाख छियासठ हजार सात सौ बयासी रुपये, ये इन चारों में सबसे ज्यादा अमाउंट है। तो इस टेबल के आधार पर हम कह सकते हैं कि अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय Commutation के ऑप्शन को चूज कर लेता है और Commutation के रूप में उसको जो अमाउंट मिल रहा है तेरह लाख छिहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपए और गवर्नमेंट एम्प्लॉय को कोई इमीडिएट एक्सपेंडिचर की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो वो इस अमाउंट को किसी हायर इंटरेस्ट वाले एफडी अकाउंट जिसमें कि लगभग आठ परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है उसमें अगर एफडी कर देता है तो पंद्रह साल के बाद उसको सबसे ज्यादा अमाउंट इस अकाउंट में मिल जाएगा। गवर्नमेंट एम्प्लॉय को अपनी पेंशन के किसी अमाउंट को कम्यूट करा लेना चाहिए या नहीं कराना चाहिए, ये इस बात पर भी डिपेंड करता है कि रिटायरमेंट के टाइम पर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को इमीडिएट किसी बड़े अमाउंट की रिक्वायरमेंट है या नहीं। मान लीजिए गवर्नमेंट एम्प्लॉय को कोई मकान खरीदना है या फ्लैट खरीदना है या बच्चों की शादी करनी है या उनके बिजनेस की कोई रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए एक बड़े अमाउंट की इमीडिएट रिक्वायरमेंट होती है, उसके लिए पेंशन के Commutation का ऑप्शन लिया जा सकता है। लेकिन अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को ऐसी कोई इमीडिएट रिक्वायरमेंट नहीं है तो उस केस में भी अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय Commutation के अमाउंट को रिसीव कर लेता है और उसको आठ परसेंट एनुअल के हायर इंटरेस्ट रेट वाली किसी एफडी अकाउंट में इन्वेस्ट कर देता है, तो इन फ्यूचर अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को कभी ऐसी कोई रिक्वायरमेंट आती है जिसमें एक मोटे अमाउंट की ज़रूरत पड़ती है तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय के अकाउंट में वो पैसा हमेशा अवेलेबल रहता है। तो ऐसी परिस्थिति में अपने अकाउंट के इस पैसे का वो इस्तेमाल कर सकता है। यहाँ पर एक बात और जो खास ध्यान रखने वाली है वो ये है कि Commutation का जो पीरियड है वो पंद्रह साल का है और पंद्रह साल का ये पीरियड एक सिग्निफिकेंट पीरियड है। वर्तमान दौर में जो हालात चल रहे हैं उन्हें देखते हुए पिछहत्तर साल की एज तक हेल्थ के बहुत सारे इश्यूज रेज हो सकते हैं। और अगर हम एक एडवर्स सिचुएशन को भी कंसिडरेशन में ले लेते हैं कि इस पंद्रह साल के पीरियड के पूरा होने से पहले ही पेंशनर की डेथ हो जाती है और उसकी डेथ के बाद फैमिली पेंशन शुरू हो जाती है, तो यहाँ पर खास ध्यान देने वाली बात यह है कि फैमिली पेंशन के ऊपर Commutation का कोई इफेक्ट नहीं होता है, यानी कि फैमिली पेंशन के अमाउंट में से Commutation की कोई रिकवरी नहीं की जाती है। पेंशनर की डेथ होने के बाद Commutation की रिकवरी को रोक दिया जाता है और पूरी फैमिली पेंशन इश्यू की जाती है। इन सभी पॉइंट्स को कंसीडर करते हुए मेरा अपना ओपिनियन ये है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय को अपनी पेंशन का Commutation जरूर करा लेना चाहिए और अगर इमीडिएट रिक्वायरमेंट नहीं है तो Commutation में जो अमाउंट मिल रहा है उसको हायर इंटरेस्ट वाले किसी एफडी अकाउंट में इन्वेस्ट कर देना चाहिए। आशा है कि ये वीडियो पेंशन के Commutation के विभिन्न पहलुओं को स्पष्ट करने में जरूर सफल रही होगी। आपने इस वीडियो को आखिर तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। नमस्कार।